नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर के Doda ज़िले के बारे में, जहां से Police से आतंकवादियों के बारे में एक महत्वपूर्ण जानकारी निकलकर सामने आ रही है। जम्मू कश्मीर के Doda ज़िले के 118 आतंकवादी Pakistan और पाक अधिकृत कश्मीर में मौजूद हैं। ये युवाओं को भर्ती कर क्षेत्र में आतंकवाद फैलाने के प्रयास में जुटे हैं। इनके विरुद्ध कार्रवाई की तैयारी की जा रही है। एक वरिष्ठ Police अधिकारी ने बुधवार 1 March को यह जानकारी दी। Police ने कहा कि दो आतंकवादियों को व्यक्तिगत आतंकवादी lone-wolf हमलों में शामिल घोषित किया जा चुका है, जबकि दो अन्य को घोषित अपराधी बताया गया है। Doda के SSP Abdul Qayoom ने कहा कि Police ने एक घोषित अपराधी की संपत्ति भी जब्त कर ली है और ज़िले में आतंकवाद फैलाने का प्रयास करने वालों के खिलाफ एक dossier तैयार किया जा रहा है। SSP Doda ने समाचार एजेंसी एएनआई को बताया कि हमने 10 ऐसे उग्रवादियों की प्रोफाइल बनाई है जो सबसे अधिक सक्रिय हैं। Police अधिकारी ने कहा, हमने उनमें से एक की संपत्तियों को जब्त भी कर लिया है। हम बाकी के खिलाफ भी कार्रवाई कर रहे हैं और उनके खिलाफ सबूत मिलते ही एक्शन ले लिया जाएगा। SSP Doda ने आगे बताया कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कथित तौर पर इसमें सबसे सक्रिय उग्रवादियों में से एक ABUKH HABIB को व्यक्तिगत आतंकी घोषित किया है। उन्होंने कहा, जम्मू प्रांत में उग्रवाद की घटनाओं में उसका हाथ था, जिसमें आईईडी और ग्रेनेड विस्फोटों की योजना बनाना और उसे अंजाम देना शामिल था। आतंकी हबीब Doda जिले में उग्रवाद को पुनर्जीवित करने का प्रयास कर रहा है। Mohd Irshad भी इस क्षेत्र में सक्रिय है। वह Hizb-ul-Mujahideen से संबंधित एक आतंकवादी है, जिसे व्यक्तिगत आतंकवादी घोषित किया गया है। हम मामले की जांच कर रहे हैं। राजस्व विभाग से उसकी संपत्ति का विवरण प्राप्त होने के बाद हम कानूनी रूप से कार्य करेंगे।
अन्य आतंकवादियों द्वारा नौजवानों को आतंकवाद में शामिल करने की कोशिश करने पर Police अधिकारी ने कहा, Nazeer नाम का एक और आतंकी है जो देश विरोधी गतिविधियों में शामिल है। Nazeer भी युवाओं को आतंकवाद में शामिल करने की कोशिश कर रहा है। वह लश्कर से संबंधित है। हमने हाल ही में Abdur Rashid उर्फ Jahangir नाम के एक अन्य आतंकवादी की संपत्ति भी जब्त की है। SSP QAYOOM ने बताया कि Police ने अब तक 11 लोगों के खिलाफ UAPA के तहत कार्रवाई की है और उन्हें जेल भेज दिया गया है। उन्होंने बताया कि जो भी आतंकवादी हमारे पास आते हैं, हम उनके लिए परामर्श की व्यवस्था करते हैं। आतंकवादी लोगों से फ़ोन पर संपर्क कर उन्हें भरमाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि वे सभी Police के पास आए जिनसे उन्होंने संपर्क किया। हम उनके लिए परामर्श की व्यवस्था करते हैं ताकि उग्रवादी अपने मंसूबों में सफल न हो सकें। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।